Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम यहाँ इस बेडशीट में इलास्टिक लगाएँगे और बहुत ही आसान तरीके से लगाएँगे। और ये हमारी बेडशीट हमें इसको उल्टी बिछा लेना है। ये इसकी सीधी साइड है और ये इसकी उल्टी साइड है। हमें उल्टी साइड से इसको बिछा लेना है और ये हमने इसको ऐसे बेड पे बिछा लेना है और ये हमने इसको ऐसे बिछा लिया उल्टी साइड से और फिर इसको यहाँ पे हमने अच्छी तरह से सेट कर लिया है। और जो हमने ऊपर वाली साइड बिछाई है, यह हमारी उल्टी साइड है और जो नीचे वाली साइड है, ये सीधी साइड है, इसलिए हमें इसको उल्टी साइड से बिछा लिया है। और हमारी सब की बेडशीट का अलग अलग नाप होता है, किसकी, किसी की छोटी होती है तो किसी की बड़ी होती है, लेकिन हम यहाँ से बेडशीट का नाप नहीं लेंगे, हम यहाँ से ऊपर से मैट्रेस के ऊपर से नाप लेंगे। और यहाँ पे ऐसे इसके कॉर्नर पे इंची टेप को रखते हुए ऐसे यहाँ दस इंच के निशान पे यहाँ निशान लगा देंगे। और ये हमने ऐसे दस इंच पे निशान लगा दिया। और इसी प्रकार हमें यहाँ से कॉर्नर पे इस साइड भी ऐसे ही यहाँ निशान लगा देना है दस इंच पे। और फिर इन निशानों को हमें यहाँ से ऐसे इन दोनों जो निशान लगाए हैं, इन निशानों को हमें नीचे तक ऐसे ऐसे मिला देना है और निशान लगा देने हैं नीचे तक। इन निशानों को नीचे तक ऐसे निशान लगा दिए हमने। और फिर हमने यह दस इंच की इलास्टिक ली है और फिर हम इस इलास्टिक को यहाँ पे जहाँ हमने निशान लगाए थे यहाँ पे और ऐसे इसको यहाँ पे सील लेंगे। हम यहाँ सुई धागे से सीलेंगे। आप इसको मशीन के साथ भी सील सकते हैं, वो आपकी इच्छा है, लेकिन हम यहाँ सुई धागे से सील रहे हैं। और ये हमने इसको यहाँ इस प्रकार ऐसे सील लेना है इस साइड से और फिर हम इसको इसी प्रकार दूसरी साइड से भी ऐसे ही सील लेंगे। और ये हमने यहाँ सुई धागे से इसको अच्छी प्रकार से मजबूत सील लेना है। और ये हमने इसको यहाँ पे सील लिया। अब हम उस साइड भी ऐसे ही यहाँ सील लेंगे जहाँ हमने वो निशान लगाया था, उसी जगह पे हमें यहाँ भी ऐसे ही इसको सील लेना है सुई धागे से। और ये अब हम इसको इसी प्रकार यहाँ भी ऐसे ही सीलते जा रहे हैं। और ये हमने इसको अच्छे से पक्का मजबूत कर देना है। और ये हमने इस प्रकार ऐसे सील के तैयार कर लिया है। और ये इस प्रकार तैयार होगा, कॉर्नर सा बन जाएगा। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमें चारों कोनों पे ऐसे ही बना लेना है। और ये देखिए इस प्रकार चारों कोनों पे लगाने के बाद हम इलास्टिक को फिर हम इस बेडशीट को इस पे बेड के ऊपर सेट करेंगे। और हमें इस प्रकार ऐसे फिर हम सीधी साइड से इसको ऐसे बिछाएँगे और ये मैट्रेस के नीचे इस इलास्टिक को ऐसे डाल देंगे। और फिर इस बेडशीट को ऐसे सेट करते हुए इस इलास्टिक के अंदर ऐसे डाल के बिछा लेना है। और हमें ऐसे चारों कोनों में ऐसे ही डाल लेनी है और इस प्रकार फिर सारी बेडशीट को अच्छे से सेट करते हुए बिछा लेना है। और ये हमने इस बेडशीट को ऐसे अच्छे से बिछा लिया और सेट कर दिया एकदम। ये देखिए इस साइड से भी हमें इसी प्रकार सेट कर लेना है। जो भी हमारी एक्स्ट्रा चादर निकली हुई है बीच में, उसको सारी को ऐसे सेट कर लेना है। और ये हमने इसको ऐसे सेट करके बिछा लिया। और ये देखिए हमारी एकदम सही इलास्टिक डल के तैयार हो चुकी है बेडशीट। अब हम इसको कितना भी खींचते रहे ये नहीं निकलेगी। और ये देखिए कितने अच्छे ये कितने अच्छे से हमारी बेडशीट परफेक्ट हो चुकी है। और ये अब हम इस पे कैसे ही बैठते रहें, बच्चे हमारे कैसे ही खेलते रहें, अब ये बेडशीट नहीं निकलेगी। अब आपको बार बार बेडशीट को सेट नहीं करना पड़ेगा और ये एकदम परफेक्ट बेडशीट हमारी यहाँ पे इलास्टिक लग के तैयार हो चुकी है और बहुत ही अच्छे तरीके से तैयार हो चुकी है और इसमें ज़्यादा समय भी नहीं लगता और ये बहुत ही जल्दी तैयार हो जाती है। इसमें आपको सिलाई मशीन की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी और ये सुई धागे से ही तैयार हो जाती है। और देखिए बहुत ही अच्छे तरीके से हमारी बेडशीट बन के तैयार हो चुकी है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारी वीडियो को लाइक, शेयर और फॉलो ज़रूर कीजिए फ्रेंड्स, ताकि हम आपके लिए और अच्छी अच्छी नई नई वीडियो लेके आएँ। Thanks for watching.